बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel Natasha fashion designer. कैसे हैं आप सब व्यूअर्स? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने अमान में रखे, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें। आज की video bell bottom cutting stitching पर है। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। bell bottom के लिए हमें एक ट्राउज़र का ही फैब्रिक चाहिए। आप इसे सबसे पहले इस्त्री कर कर फोर फोल्ड में सीधा करके रख लें। अब हम इसका नाप ले लेंगे, हमें कितनी लेंथ चाहिए, कितनी चौड़ाई चाहिए, आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग नाप लीजिएगा। अब हम इसकी लेंथ लेते हैं। लेंथ इसकी पैंतीस इंच है, बैक इंच की वन इंच एक्स्ट्रा है। हमेशा जब भी आप bell bottom cutting करें वन इंच हमेशा एक्स्ट्रा रखा करें, इससे bell bottom कभी भी नहीं फटता। ग्यारह इंच इसकी हिप है, तेरह इंच इसका क्रोच एरिया है। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और सेवन्थ इंच इसके घुटने का मार्क है। अगर आप सिंपल bell bottom की कटिंग देखना चाहती हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बारह इंच हमारी लास्किट है। अगर इसको फोल्ड करें तो सिक्स इंच बनती है, आप ज़्यादा या कम भी कर सकती हैं। अब हम टू इंच लास्किट फोल्ड के लिए लेंगे और अब हम ट्राउज़र की लेंथ लेंगे जितनी हमें चाहिए। मैं चौंतीस इंच पर मार्क लगाऊंगी, मुझे चौंतीस इंच चाहिए और टू इंच में एक्स्ट्रा फोल्डिंग के लिए लूँगी और एक इंच मैं एक्स्ट्रा बैक के लिए लूँगी और मैं तीन इंच एक्स्ट्रा पर अब नाप लग, निशान लगाऊंगी। और ये हमारा चौंतीस इंच के बाद अब ये तीन इंच मैंने एक्स्ट्रा निशान लगा दिया है। वन इंच फ्रंट साइड से मैं कटिंग कर दूंगी और बैक साइड से वन इंच मैं रहने दूंगी। अब हम तेरह इंच पर हिप का निशान लगाएंगे। आप अपने साइड के अकॉर्डिंग निशान लगाइएगा। और मैं इसमें प्लेट बॉक्स डालूँगी। फ्रंट साइड पर तीन इंच में एक्स्ट्रा लूँगी प्लेट बॉक्स के लिए। अब हम स्केल की मदद से एक लाइन सीधी लगा लेंगे। अब हम क्रोच एरिया की लेंथ लेंगे। क्रोच एरिया की लेंथ मुझे तेरह इंच पर चाहिए। मार्क लगाने के बाद अब हम ऐसे ही सीधी लाइन लगा लेंगे। लाइन लगाने के बाद हम स्केल की मदद से बिल्कुल सीधी लाइन लगाएंगे। अब हमारी लाइन लग चुकी है। अब हम गोलाई कर देंगे। अगर आपको गोलाई पसंद नहीं तो आप बिल्कुल ऐसे तिरछी लाइन लगा सकते हैं, इससे भी बहुत ही अच्छी शेप आती है। अब हमें जितनी ट्राउज़र की लेंथ चाहिए, अब हम बिल्कुल सीधा मार्क लगा कर बाकी एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कटिंग कर देंगे। अगर आप चाहें तो अलहदा अलहदा भी कटिंग कर सकते हैं फ्रंट और बैक पार्ट को, मगर मैं ये इकट्ठा ही कटिंग कर रही हूँ। इकट्ठा कटिंग करने से बहुत ही अच्छी कटिंग होती है और टाइम भी बच जाता है। अब हम फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को अलहदा कर लेंगे क्योंकि बैक साइड हमने वन इंच एक्स्ट्रा लेनी है। अब हमारा ये कटिंग हो चुका है। अब हमारा ये क्रोच एरिया पर हम एक सीधा मार्क लगाएंगे। ये हमारी बिल्कुल सीधी लाइन लगनी चाहिए। मार्क लगाने के बाद अब हम सेंटर में एक लाइन लगाएंगे।
और अब हमारा हाफ ये आठ इशारिया फाइव इंच पर बन रहा है। अब हम आठ आठ इशारिया फाइव इंच पर मार्क लगा देंगे। मार्क लगाने के बाद हम हम स्केल की मदद से बिल्कुल सीधी लाइन लगा लेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जब तक मैं ये लाइन लगा रही हूँ, ये अब हमारी लाइन कंप्लीट हो चुकी है। अब हम एक और लाइन लगाएंगे सेंटर में तीन या चार इंच पर। पहले हमने एक सेंटर पर निशान लगाया था, अब हमारा ये छः इशारिया फाइव इंच पर मार्क लगा हुआ है। दूसरी साइड से भी अब हम छः इशारिया फाइव इंच पर मार्क लगाएंगे और बिल्कुल सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे स्केल की मदद से। और ये जो हमारा तीन इंच का फैब्रिक है, इसका हम प्लेट बॉक्स बना देंगे, बहुत ही प्यारी लुक आती है। अब हम एक लाइन लगा लेंगे। लाइन लगाने के बाद अब हम ये जो फैब्रिक होगा इसको हम फोल्ड कर लेंगे। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये हमारा प्लेट बॉक्स का फैब्रिक है। ये हमारा बिल्कुल ऐसे ही रहेगा। अगर आप हेल्दी हैं तो आप टू इंच बैक साइड का एक्स्ट्रा ले सकते हैं। अब हम ये घुटने का मार्क लगा रहे हैं बीस इंच पर। आप चाहें ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं। और ये मैं फाइव इंच पर मार्क लगा रही हूँ घुटने पर। अगर आप फिटिंग में पसंद करते हैं तो आप चार इंच पर भी मार्क लगा सकती हैं। अब हम पाँच का मार्क लगाएंगे। आप ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं। मैं एट इंच पर मार्क लगा रही हूँ। और दूसरी साइड से भी अब हम एट इंच का ही मार्क लगाएंगे। आप चाहें तो ज़्यादा या कम भी कर सकती हैं। ये स्मार्ट लड़कियों के लिए मैं कटिंग कर रही हूँ। स्मार्ट लड़कियों को बैक साइड से ज़्यादा एक्स्ट्रा रखने की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप हेल्दी हैं तो आप वन या टू इंच एक्स्ट्रा कटिंग कर सकती हैं। ये अब हमारे सारे निशान आपस में मिल चुके हैं और बैक साइड का मैंने वन इंच एक्स्ट्रा भी कर दिया है। फ्रंट साइड से वन इंच एक्स्ट्रा को हम कटिंग कर देंगे। कटिंग करने के बाद अब हमारा फैब्रिक बराबर हो चुका है। बैक साइड से बस वन इंच एक्स्ट्रा है, नीचे से टू इंच फोल्ड के लिए है, बाकी हमारा लेंथ पूरी है। अब हम जैसे ही मार्क लगे हुए हैं बिल्कुल ऐसे ही कटिंग करेंगे। जितनी ही अच्छी आप कटिंग करेंगे उतना ही अच्छा bell bottom stitching होगा। अगर आप वीडियो को स्किप कर करके देखेंगे तो आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आएगा। आप आराम से देखेंगे तो। अब हम इधर से भी कटिंग करके अलग अलग फैब्रिक को कर लेंगे और इसी साइड से हम तिरछा कटिंग करेंगे। इस साइड से नहीं करना, दूसरी साइड से हम करेंगे। बाद में मैं आपको कटिंग बता दूंगी। अब हम ये सेंटर में एक सिलाई लगाएंगे जहां मैंने ये मार्क लगाया था थ्री इंच का। अगर आप चाहें तो फोर इंच का भी मार्क लगा सकती हैं। ये मैंने बीस इंच पर मार्क लगाया था घुटने तक का। अगर आप शॉर्ट फ्रॉक सिलाई करें तो आप घुटने तक ही सिलाई लगा सकती हैं, मगर मैं कमीज़ सिलाई कर रही हूँ तो मैं टू इंच एक्स्ट्रा लूँगी। बाईस इंच पर मैं सिलाई लगाऊंगी और दूसरी साइड से मैं बाईस इंच की सिलाई लगाऊंगी। अगर आप इसकी कमीज़ की Cutting Stitching देखना चाहते हैं तो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। और ये अब हमारा प्लेट बॉक्स तैयार हो चुका है। अब हम बिल्कुल इसी तरह इसको प्रेस कर लेंगे। ये हमने प्रेस कर लिया है। अब हम ये साइड से तिरछा कटिंग करेंगे और फ्रंट और बैक पार्ट को अब हम stitching कर देंगे।
अगर हम तिरछा कटिंग करते हैं तो बैक साइड से हमारा वन इंच एक्स्ट्रा ही रहेगा। अगर आप बराबर कटिंग करेंगे तो आपका वन इंच बैक साइड से कम हो जाएगा। अक्सर हमारी इन्हीं गलतियों की वजह से हमारा bell bottom अक्सर ही फट जाते हैं। अब ये हमारी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है और अब हम ये दूसरे पार्ट की भी ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरे चैनल का विजिट ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छी अच्छी Cutting Stitching की वीडियो मिलेंगी। फ्रंट और बैक पार्ट हमारी दोनों सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हम आस्तीन की सिलाई लगाएंगे। ये आपने ध्यान में रखना है, प्लेट बॉक्स बिल्कुल सेंटर में आए तो इसकी बहुत ही प्यारी लुक आती है। जितना ही अच्छा आप कटिंग करेंगे उतनी ही नीटनेस के साथ इसकी stitching होगी। आप कटिंग का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखा करें। अब हमारी आस्तीन की सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे। और आप मुझे अच्छा सा फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। अब हम लास्किट फोल्ड के लिए फैब्रिक फोल्ड करेंगे। मैं ये डेढ़ इंच पर फोल्ड कर रही हूँ और वन इंच का मैं लास्किट ले रही हूँ। आप अपने लास्किट के अकॉर्डिंग फोल्ड करें फैब्रिक को। अब हम ऐसे आहिस्ता आहिस्ता फैब्रिक को फोल्ड करते जाएंगे। वैसे तो लास्किट लगाने के बहुत ही ज़्यादा तरीके हैं, ये जो मैं तरीका बता रही हूँ बहुत ही ईजी है, आप इजी से stitching कर सकती हैं। ये थोड़ा सा हम ओपन रखेंगे लास्किट फिल करने के लिए। अब हम ये लास्किट की लेंथ लेंगे, बारह इंच पर मुझे चाहिए थी। अब हमने ये फोल्ड किया तो ये चौबीस इंच पर बन गई है। आप अपनी कमर के साइज़ के अकॉर्डिंग लें, अपनी कमर से दो या तीन इंच आप कम ले सकती हैं। अब हम लास्किट फिल करते हैं। लास्किट फिल करने के बाद इसको हम तीन चार सिलाइयों के साथ पक्का कर लेंगे ताकि लास्किट पक्का हो जाए अच्छे से। ये हमारी तीन चार सिलाइयाँ लग चुकी हुई हैं और ये मेरी बेटी छोटी सी बहुत तंग करती है सिलाई करते वक्त और कभी-कभी तो कैमरा भी ऑफ कर देती है। अब हम ऐसे ही लास्किट को तीन चार मरतबा खींच कर सीधा कर लेंगे और ओपन जगह पर हम सिलाई लगाकर बंद कर देंगे। ये अब हमारी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। तीन से चार मरतबा लास्किट को खींच कर हम बिल्कुल सीधा कर लेंगे और अब हम लास्किट के दरमियान में एक सिलाई लगा लेंगे ताकि लास्किट की चुंटी आगे पीछे ना हो और हमारे प्लेट बॉक्स फ्रंट साइड की बिल्कुल सेंटर में आए। आपने ये भी ध्यान रखना है। अब हमारी दूसरी साइड की सेंटर में भी सिलाई लग चुकी है। अब हम थोड़ा थोड़ा सा खींच कर स्कर्ट को सिलाई लगाते जाएंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इलास्टिक लगाने का तरीका भी आपको कैसा लगा और आप कैसी वीडियो देखना चाहती हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ये हमारा लास्किट लग चुका है और ये हमारी प्लेट बॉक्स बिल्कुल सेंटर में है। अब हम पहुँचे को टू इंच पर फोल्ड करके प्रेस कर लेंगे। ये हमारा टू इंच पर बिल्कुल ऐसे ही हमने प्रेस करते जाना है, बिल्कुल सीधा। ये हमारा प्रेस हो चुका है। ये हमारा फ्रंट और बैक दोनों साइड हैं। अब हम ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक बचा हुआ है इसको हम कटिंग कर लेंगे।
ये हमारा एक साइड का कटिंग हो गया है। अब हमने बिल्कुल ऐसे ही दूसरी साइड का भी कटिंग कर देना है। ये हमारा दूसरी साइड का भी कटिंग हो गया है। अब हमने इसको मोती लगाने हैं। ये मेरे पास गोल्डन कलर के हैं और ये मेरे पास वाइट कलर के हैं। आप चाहें तो किसी भी कलर में लगा सकती हैं, मगर मैं ये वाइट कलर में लगाऊंगी। मुझे वाइट कलर अच्छा लग रहा है और दूसरा मेरे कमीज़ के फैब्रिक में कलर भी बहुत ज़्यादा है वाइट कलर का। और ये मैं आठ इंच पर इसकी एक बू तैयार करूँगी। आप चाहें ज़्यादा या कम भी कर सकती हैं। इसको अब हम फोल्ड कर लेंगे। ये मेरे पास टू पीस है। इसकी बू बनाने का तरीका मैं अलहदा वीडियो अपलोड कर दूँगी। ये हमारी बू बनकर तैयार हो चुकी है। और वन वन इंच के मार्क पर अब हम मोती लगाते जाएंगे और बू पर भी अब हम एक मोती लगा देंगे। आपने बिल्कुल ऐसे ही मोती लगाने हैं, बहुत ही अच्छी लुक में आते हैं। आप मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी और मुझे अच्छा सा फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। इसके अलावा आप party wear frock cutting stitching सीखना चाहती हैं तो मेरे चैनल पर उसकी भी वीडियो है। इसका कमीज़ का Cutting Stitching भी और शरारा Cutting Stitching भी वीडियोज़ हैं। बेबी ड्रेस डिज़ाइनिंग आइडियाज़ भी हैं। अब हम ट्राउज़र को सीधा करके इसकी सिलाई लगा लेंगे। आप जब भी सिलाई लगाएं तो हमेशा डबल सिलाई लगाया करें, इससे कभी भी ये सिलाई नहीं उतरती। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।